Okay hello everyone welcome to my channel Chem-Zone developing scientific approach. इस वीडियो में हम बात करें elasticity की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अगर हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। देखिए elasticity की हम बात करें तो elasticity प्रॉपर्टीज होती है हमारे मटेरियल ऑफ बॉडी की, in which body acquire its original shape and size after removal deforming force. जब हम डिफॉर्मिंग फोर्स को रिमूव करते हैं तो जो हमारी बॉडी होती है वो क्या करती है, अपने ओरिजिनल शेप और साइज को एक्वायर करने का काम करती है, उसी को कहा जाता है elasticity. ठीक है, उसके बाद हमारे पास वर्ड आता है elastic limit. Elastic limit की अगर हम बात करें तो it is a maximum value of deforming force up to which material show the elastic properties. ये अगर हम elastic limit की बात करें तो मैक्सिमम वैल्यू होती है हमारे डिफॉर्मिंग फोर्स की, जब तक कि हमारा मटेरियल क्या करता है, अपनी इलास्टिक प्रॉपर्टीज को शो करता है। बट अगर इसके एबव हम बात करें तो मटेरियल क्या करता है, अपनी इलास्टिक प्रॉपर्टीज को लॉस कर देता है, उसी को कहा जाता है elastic limit. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक रबड़ रबर है और उस रबड़ को मैं स्ट्रेच करता हूँ तो एक लिमिट तक क्या होगा, वो स्ट्रेच होगा। जैसे उसको मैं छोड़ूँगा तो अपने ओरिजिनल शेप और साइज को क्या करेगा, वो मेंटेन कर लेगा। बट अगर मैं उस रबड़ को जरूरत से ज्यादा ही स्ट्रेच करता हूँ तो क्या होगा, वो टूट जाएगा। मतलब उसकी जो इलास्टिक प्रॉपर्टीज उसको क्या कर देता है, वो लॉस कर देता है। ठीक है, इस तरह से हम elastic limit को समझ सकते हैं। फिर हमारे पास आता है स्ट्रेस। स्ट्रेस की अगर हम बात करें तो इसके अंदर कहा है कि the restore force per unit area up inside the body. जो हमारे रिस्टोर फोर्स होता है, रिस्टोरिंग जो फोर्स होता है पर यूनिट एरिया पर इनसाइड द बॉडी, उसी को कहा जाता है stress. So inside the body जो हमारा पर यूनिट या कहें कि रिस्टोरिंग जो फोर्स होता है पर यूनिट हमारे इनसाइड द बॉडी, वो हमारा क्या कहलाता है, स्ट्रेस कहलाता है। फिर हमारे पास आता है strain. Strain की अगर हम बात करें तो ये एक रिलेटिव चेंज होता है इन डायमेंशन और शेप ऑफ बॉडी। देखिए रिलेटिव चेंज इन डायमेंशन और शेप ऑफ बॉडी में जब रिलेटिव चेंज की हम बात करते हैं तो उसको strain में देखा जाता है। कैसे, मान लीजिए हमारे पास एक वायर है और उस वायर पर हम जब डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हैं तो वायर की लंबाई में क्या होता है या उसकी लेंथ में चेंज होता है, तो वो क्या होता है, हमारा strain होता है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास आता है कि इसको मेजर कैसे करते हैं, तो it is measure by the ratio change in length to the original length और चेंज इन, तो क्या है, it is a measure by ratio of change in length to original length और change in volume to original volume. जो ओरिजिनल लेंथ होती है उसे हम लॉन्गिट्यूडनल strain के नाम से जानते हैं और जो ओरिजिनल वॉल्यूम होता है उसे हम वॉल्यूम strain के नाम से आइडेंटिफाई करते हैं। देन हमारे पास आता है हुक्स लॉ। हुक्स लॉ की अगर हम बात करें तो अंडर elastic limit, देखिए हुक्स लॉ किसके अंदर बात कर रहा है, अंडर elastic limit जो हमारा स्ट्रेस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारे strain के। सो हुक्स लॉ के अंदर ये बताया गया कि elastic limit के अंदर ही हमारा जो स्ट्रेस होता है वो strain के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। फिर अगर हम इस प्रोपोर्शनलिटी के साइन को रिमूव करते हैं तो हमारे पास ई आता है जो कि हमारा इलास्टिक कांस्टेंट है, और इस strain को हम इज इक्वल टू उधर पहुँचा देंगे तो हमारा रेशियो बन जाएगा। तो इलास्टिक कांस्टेंट या कहें कि स्ट्रेस अपॉन में strain हमारे को देखने को मिलता है।
ठीक है, इसके बाद हमारे पास आता है इलास्टिक कांस्टेंट को हम मॉड्यूलस ऑफ elasticity के नाम से भी जानते हैं। और अगर हम इसकी बात करें इलास्टिक कांस्टेंट की तो इसकी वैल्यू डिफरेंट होती है फॉर डिफरेंट मटेरियल के लिए। अगर हमारे डिफरेंट मटेरियल्स होंगे तो इलास्टिक जो हमारा कांस्टेंट होता है उसकी वैल्यू भी क्या होगी, डिफरेंट होती है। इसकी एसआई यूनिट की अगर हम बात करें तो एसआई यूनिट होती है इसकी न्यूटन मीटर स्क्वायर। देन इसको हम पास्कल में भी मेजर करते हैं। फिर अगर हम बात करें कि इलास्टिक कांस्टेंट को थ्री कैटेगरी में क्लासीफाई करते हैं, फर्स्ट हमारे पास होता है यंग्स मॉड्यूल ऑफ elasticity, जिसको हम वाई से रिप्रेजेंट करते हैं, बल्क मॉड्यूलस ऑफ elasticity जिसको हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, और थर्ड हमारे पास आता है रिजिडिटी ऑफ मॉड्यूलस जिसको हम ईटा से रिप्रेजेंट करते हैं। इनके फॉर्मूले की अगर हम बात करें कि यंग मॉड्यूलस ऑफ elasticity का formula, bulk modulus of elasticity का फॉर्मूला, रिजिडिटी ऑफ मॉड्यूलस का फॉर्मूला क्या है, तो देखते चलिए। फर्स्ट हमारे पास आता है यंग मॉड्यूलस ऑफ elasticity. इसके अंदर क्या दे रखा है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस और लॉन्गिट्यूडनल strain. देखिए हमने कहा था कि स्ट्रेस अपॉन में strain देखने को मिलेगा, तो स्ट्रेस हमारा ऊपर आ जाएगा और strain हमारा क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। सिमिलरली अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो क्या हो जाएगा, स्ट्रेस अपॉन में strain, जो कि हम किसके अंदर देखते हैं, ये हम देखते हैं हमारे bulk of modulus, bulk modulus of elasticity के अंदर। फिर हमारे पास आता है rigidity ऑफ मॉड्यूलस। इसके अंदर हम बात करते हैं टेंजेंटियल स्ट्रेस और या कहें कि इससे शेयर strain. देखिए टेंजेंटियल स्ट्रेस को हम शेयर के नाम से भी बोल सकते हैं और नीचे क्या है शेयर strain. तो इस तरह से क्या कर सकते हैं हम elasticity कांस्टेंट को भी इजीली से देख सकते हैं। सो पूछा जा सकता है कि इलास्टिक कांस्टेंट कितने टाइप के होते हैं, तो थ्री टाइप के देखने को मिलते हैं और इनके फॉर्मूले भी हमको याद रखना है। सो इस तरह से हम elasticity वाले टॉपिक को ईजिली से समझ सकते हैं। So thank you so much for watching my video.